एक्ससाइज नमर एक स्टेंडिंग डंबल साइड रेज दोस्तो यह साइड शोल्डर्स को गुरो करने की सबसे एफेक्टिव और बेश्ट एक्ससाइज है इससे साइड शोल्डर्स का साइज तेजी से गेन होता है इसमें आप एवी डंबल का यूज ना करें क्योंकि यह यह काईसोलेशन एक्ससाइज है आप इसके तीन से चार सेट बारा से पंदरा रेप्स के लगा सकते हैं एक्ससाइज नमर दो डंबल आरनोल्ड प्रेस दोस्तो इस एक्ससाइज को आप शोल्डर वाले दिन जरूर करें क्योंकि इससे फ्रंट शोल्डर और साइड शोल्डर दोनों ही काफी अच्छे से ट्रेन होते हैं और शोल्डर से त्रीडी शेप में वनते हैं आप इसके तीन सेट तस से बारा रेप्स के लगा सकते हैं एक्ससाइज नमर तीन इनकलाइन डंबल रिवर्स फ्लाई दोस्तो इस एक्ससाइज को करने से अपर बैक और पोस्टीर डेल्ट काफी अच्छे से ट्रेन होते हैं इसमें आप लाइट डंबल का इस्तमाल करें आप इसके चार सेट बारा से पंदरा रेप्स के लगा सकते हैं एक्ससाइज नमर चार मसीन शोल्डर प्रेस दोस्तो इस एक्ससाइज को आपने इस मसीन पर कुछ इस तरह से पफॉर्म करें इसमें एंडल को उपर करें तो सोल्डर्स को अच्छी तरह से स्पीज करें और एंडल को नीचे करें तो सोल्डर्स को अच्छी तरह से स्ट्रेच करें आप इसके तीन सेट 10 से 12 रैप्स के लगा सकते ही एक्ससाइज नमर पांच स्रक्स दोस्तो यह है ट्रैप्स मसल्स के लिए सबसे आसान और एफेक्टिव एक्ससाइज है इससे ट्रैप्स का साइज स्टेजी से गेन होता है आप इस एक्ससाइज को टंबल, पारवेल या फिर कोई भी बारी अबजेक्ट को पकड़कर एक्ससाइज को पफॉर्म कर सकते ही आप इसके 3 से 4 सेट 15 से 20 रैप्स के लगा सकते ही दोस्तो वीडियो कैसी लगे एक वार कोमेंट बॉक्स में जरूर बताना मिलते हैं अगली वीडियो में